हलो फ्रेंड्स मैं हूँ रामेंद्र सिंग चौहान डिजिटल वर्ड में आज एक बार फिर आपका स्वागत है अभिनंदन है डिजिटल वर्ड के अमेजिंग वर्ड सो में आज एक बार फिर आपको दुनिया की एक खास जील के बारे में दिखाएंगे तो चलिए आज आपको न्यूजिलेंड की एक ब्यूटिफुल लेक की सेर पर ले चलते हैं कई खूबियों वाली इस जील को सैंपेन जील कहते हैं वैसे देखें तो सौंदरे की इबारत लिखने में विश्व की जल धाराएं भी पीछे नहीं है जी हाँ जल अर्थात पानी का रंग हमेशा स्वेत सफेद ही पाया गया है लेकिन प्राकरतिक धरोरों की इस रंखलाओं ने इस सच को भी अक्सर जुठलाया है न्यूजीलेंड की सैंपेन पुल जील भी कुदरती करिस्मों से लबा लब है इस जील की एक धारा के जल का रंग हमेशा कलरफुल रहता है इस लेक का कलर हमेशा ओरेंज रहता है तो वहीं इसकी जल धारा में हमेशा सैंपेन की तरह बुलबुला उठता रहता है साइद इसे लिए इसे सैंपेन पुल लेक के नाम से जाना जाता है न्यूजिलेंड के रोटो रुआक से दच्छन करीब 30 किलोमीटर फासले पर इस्थित यह कुदरती जील विश्व के लिए एक अमेजिंग पॉइंट मतलब अजूबा बना हुआ है टोपों से उत्तर दिशा में करीब 50 किलोमीटर की दूरी पर यह अमेजिंग लेक दिखेगी ओरेंज कलर जलधारा वाली यह कुदरती जील करीब 9 वर्स पहले अस्तित्त में दिखी यानि पहली बार इसे 9 वर्स पहले देखा गया करीब 62 फुट गहरी वा करीब 65 फुट लंबी इस अमेजिंग लेक को देखने देश दुनिया के असंथ परेटक आते हैं इस जील का जल दाइरा करीब 18 लाक घन फुट है इसकी सतह का जल तापमान करीब 74 डिग्री सेल्सियस रहता है जबकि जील का सामान जल करीब 260 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है जील के पानी में हमेशा बुलबुला उत्ता रहता है उत्तरी ग्रीब की इस जील जर्ना में रासायनिक गैसों का भारी भंडार उपलब्द है यानि इसे गैसों का भंडार कहा जा सकता है इसमें हाइड्रोजन सलफाइड मिथेन आरसेनिक सलफाइड आग गैसों का प्रचुर भंडार है इतना ही सैंपेन पुल जील के आसपास के पहाडों में बेश कीम्ती धातूं की उपलब्दता भी पर्याप्त तादात में है इन पहाडी इलाकों में पारा थैलियम के अलावा सोना वा चान्दी भी पाया जाता है इस विलच्छन जील का जल किसी तरल पदार की भाती दिखता है तो जील में जल का प्रवाह उबलता हुआ दिखता है ऐसा ऐसास होता है कि लेक की जलधारा से अभी विश्फोट हो जाएगा इस जील का जल गिलास में भर लेने से सैंपेन की भाती ज़ाग के साथ फैलता दिखता है न्यूजीलेंड के भूर वैज्यानिक इस अमेजिंग यानि विलच्छन जील का अध्यन कर रहे हैं कि आखिर इसका जल यानि पानी इसका वाटर उबलता हुआ कैसा दिखता है आखिर क्यों वलता है आपने यह वीडियो देखा आपको कैसा लगा हमें अवस्य बताएं यदि आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा पसंद आया तो इसे शेयर करें यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करना न भूले हमारे इस वीडियो शेयर को लाइक करना न भूले हलाकि लाइक करने के हमें कोई पैसे नहीं मिलते हैं लेकिन हमारा इससे मोटिवेशन होता है इसलिए लाइक अवस्थ करें आपने हमारे वीडियो को देखा बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू